गुसा मानों के जीवन का घर, परिवार, समाज, समय, संपत्ती, सम्मान, हर चीज में परवाव करता है और यह ऐसी नेचुरल घटना है, कि अगर इसको नहीं पकड़ा जाता, नहीं कंट्रोल में किया जाता, तो एक पल का गुसा सब कुछ बरबाद कर देता है गुसे के अंदर कोई भी कदम उठाता है आदमी, लेकिन लेट समझ में आता है, कि क्या हुआ, क्यों हुआ, तब तब सब कुछ बरबाद होता है यह उत्पन क्यों होता है, गुसा कामना के कारण से उत्पन होता है, जड़ क्या है गुसे की, जड़ है कामना, अगर कामना पूरी नहीं होती है, कामना अधूरी रह जाती है, कामना दब जाती है, और कामना का वेग बढ़ जाता है, जब उसका वेग बढ़ता है, तो क्रो करोध उत्पन होता है और करोध से फिर आदमी विनास की और पड़ जाता है तो अगर हम करोध को काबू में करने की कोशिश करेंगे यह नहीं करेंगा लेकिन करोध के अंदर भी बुद्धी काम करती है आप देखो करोध कितना समझदार है ताकतवर आदमी के सामने कभी आपने सुनाए कि किसी ताकतवर को ऐसा कर दिया वैसा कर दिया करोध में ये कर दिया नहीं पता है उसको कि ये ताकतवर है और इसका प्रिणाम भुगतन पड़ेगा पता है उसको इस चीज़का इसलिए वो पकड़ में रखता है सब कुछ और जिस जो कमजोर होता है उसके आलाथ खराब कर देता है तो अगर हम करोध को पकड़ने लगेंगे करोध को काबू करने लगेंगे करोध काबू में नहीं आएगा क्योंकि जब तक जड़ के उपर परार नहीं होगा वरक्स सुखेगा नहीं और वरक्स उखड़ेगा नहीं, जब जड़ सूख जाएगी उसका जो पोशन हो रहा वो खतम हो जाएगा, तो वरक्स अपने आपस्वापत हो जाएगा, तो यह करोध रूपी जो वरक्स है ना, यह कामना के दवारा सीचा जाता है, इस कामना को खतम कर दो, देखो कौन सी का कामना के कारण करोध उत्पन हुआ है, कौन से काम के वेग के कारण करोध उत्पन हुआ है, करोध की तह तक जाओ, पहले करोध को समझो, और समझ करके उसकी तह तक जाओ, जब तह तक जाओगे, तो आपको पता चल जाएगा, करोध के कारण का, करोध के कारण को समाप्त क कर दो करोद का स्थित्तों खतम हो जाएगा अगर हम करोद को काबू में करने लगेंगे दबाएंगे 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 विस्पोटक रूप ले लेगा और ज्यादा नुक्षान करेगा और ज्यादा प्रेशान करेगा दबाते रहो आपके दिमाग को खराब कर देग आपके दिमाग की नश्यों को पर बावित करेगा आपके बीपी को पर बावित करेगा स्वास्त्य को पर बावित करेगा इंद्रियों को पर बावित करेगा वाने को पर बावित करेगा यहां तक कि क्रोध के अंदर स्वास जो आते हैं सास जो चलती हो भी गरम होने लगते है फिर्ट वह भी होने लगती हैं लेकिन की ज़़ियों कामना खत्म हो जाएगी करोद का कहां मैंस्धित तो रहेगा कहीं भी नहीं आप समझों किसी वस्त्रुं के उपरोप आपको करोदा ऐा किसी ने आपकि वस्तु को चूरव दिया ऊठा लिया और जो भी कारण समझो अगर हम उस वस्तु के उपर जाकर के समझे उस तल के उपर और उस लड़ाई को वहीं खतम कर दे करोद को तो करोद का क्या स्थित्व रहेगा क्या स्थित्व रहे जाएगा क्या मैं तो रहेगा क्रोद क्यों रहेगा फिर कारणी खतम हो जाएगा तब और कारिया खतम करते रहो करते रहो करते रहो कारण खतम नहीं होगा कारिया उत्पन नहीं होते रहेंगे मिठते रहेंगे होते रहेंगे मिठते रहेंगे ऐसे सरकल गूमता रहेगा बिल्कुल करोद समाप्त नहीं होगा अगर आपको करोद के उपर कंट्रोल करना है तो इन कामनाओं को दब झाल झाल